तक के क्वेश्चन करा दिए कल,
सर ये चलेगा मेरे पास
59 तक, 58 तक करा दिए। मतलब कोई क्वेश्चन पूछना 58 तक किसी को? क्यों भाई चल जाए आगे? अच्छा हाँ, 48, 48 में क्या है? एक कार 6 किलोमीटर की 4 क्रमिक दूरियां हैं, तो कुल दूरी तो हो जाएगी 24। पहली चाल 25 है, दूसरी 50 है, तीसरी 75 है और चौथी 150 है। तो औसत चाल बूझ रहा है। एवरेज Speed बराबर क्या होता है? चाल बराबर कुल दूरी, दूरी बटे कुल समय होता है, कुल समय। और उसने हमें बता दिया कि 4 क्रमिक दूरियां हैं 6 किलोमीटर की, तो 6 6 की 4 है, तो टोटल दूरी तो 24 हो जाएगी। <clears throat> तो दूरी की जगह हम 24 रखेंगे। अब समय उसने दिया नहीं है तो हम निकालेंगे। तो समय बराबर होता दूरी बटे चाल। तो पहली दूरी भी 6 है और पहली चाल कितनी है? 25 है। दूसरी दूरी भी 6 है और दूसरी चाल कितनी है? 50 है। तीसरी दूरी भी 6 है और तीसरी चाल कितनी है? 75 है। और चौथी दूरी भी 6 है और चौथी चाल कितनी है? 150 है। अब ऐसा क्यों करना पड़ा है? क्योंकि उसने समय हमें दिया नहीं था, तो नहीं दिया तो निकालेंगे। तो समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल पहला समय, दूरी बटे चाल दूसरा, दूरी बटे चाल तीसरा और दूरी बटे चाल चौथा। बस आगे कैलकुलेशन है हमारी। तो इनका एलसीएम क्या आ जाएगा? 150 आ जाएगा एलसीएम, ठीक है। तो 24 बटे एलसीएम कितना आएगा? 100। अब देखो <clears throat> इससे इसे डिवाइड करेंगे 6 और 6 की इसमें मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखेंगे 36। प्लस अब 50 से इसे डिवाइड करेंगे 3 और 3 की 6 में मल्टीप्लाई करके लिखेंगे 18। अब इससे डिवाइड करेंगे 2 और 2 की 6 में मल्टीप्लाई करेंगे 12। अब इससे इसे डिवाइड करेंगे 6, 1 ही आएगा और 1 की 6 में करेंगे तो अब हमारा मेन बटा ये है तो 150 तो घूम के पहुंच जाएगा ऊपर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा 24 गुणा 150 और इन्हें आप ऐड कर लो, 72 हो गया है। अब 24 से कितनी बार और 3 से आप इसको कैंसिल कर दें तो 50 किलोमीटर प्रति घंटा। भैया ये चीज़ भी देखना इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए इस चैप्टर में कि उसने यूनिट लिख रखी है या नहीं, क्योंकि हो सकता है वो पहले ऑप्शन में बस 50 किलोमीटर ही कर दे और फोर्थ ऑप्शन में कर रखा हो 50 किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि चाल या तो किलोमीटर प्रति घंटे में होगी या मीटर पर सेकंड में, तो इसका ध्यान रखें सभी बच्चे। अब आप आ जाए आज के क्वेश्चनों पे, <clears throat> 59 पे आ जाएंगे।
59 में क्या है, 600 किलोमीटर की लंबी यात्रा में से यदि 120 किलोमीटर की यात्रा ट्रेन से की जाए और शेष यात्रा कार से की जाए, तो टोटल दूरी भैया 600 है, उसमें से 120 वो किससे कर रहा है, ट्रेन से। 120 किससे कर रहा है, ट्रेन से कर रहा है, तो बची जो है कितनी बची, तो 480 किससे कर रहा है, कार से। तो ऐसा करने पर उसे कितना समय लग रहा है, 8 घंटे लग रहे हैं। तो उसने हमें ट्रेन और कार से यात्रा तय करने का कुल समय दिया था, तो हम भी कुल समय निकाल लेंगे। और समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, तो हमने ट्रेन की चाल टी मान ली, दूरी बटे चाल, कार की चाल हमने सी मान ली। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा जाएगा क्वेश्चन, आप चाहो तो इसे यहीं छोड़ दो या ये 8 से कैंसिल हो रहे हैं सबको कर दो, आपकी मर्जी है। तो 8 से ये कितनी बार चला जाएगा, 15 बार, तो 15 बटे टी प्लस आठ छिंग साठ बटे सी, और आठ ही कम आठ, इसे इक्वेशन एक मान के छोड़ दो क्योंकि दो कंडीशन दी है उसने। पहली कंडीशन तो हो चुकी है हमारी, अब दूसरी कंडीशन में उसने क्या बोला है, ट्रेन से कितना जा रहा है अब दूसरी बार में, वो कह रहा है यदि ट्रेन से 200 जाए, ट्रेन से कितना जाए, 200 जाए, तो फिर भैया कार से कितना जाएगा, टोटल 600 था ना, तो 400 जाएगा बटे सी। अब कितना समय लग रहा है उसको, 20 मिनट अधिक लग रहे, पहले 8 घंटे लगे थे, अब 20 मिनट ज्यादा लग रहे हैं, तो मिनट के भी घंटे बनाने पड़ेंगे क्योंकि ये घंटे है ना, 20 कम 20 और 20 तिया, तो 8 प्लस एक बटे तीन घंटे, तो तीन अट्ठे और एक पच्चीस बटे तीन घंटे लग रहे हैं उसको, पच्चीस बटे, आप चाहो तो इस इक्वेशन को 25 से डिवाइड कर सकते हो, कैलकुलेशन थोड़ी कम हो जाएगी। तो 25 अट्ठे कितने होते हैं, 25 अट्ठे 200 हो गया, और 25 ही कम 25 कितने बचे, 15 हो गए 150, 25 छिक्का 150 ही होता है, तो बटे सी और बराबर में 25 से ये कैंसिल हो जाएगा, तो एक बटे, आप चाहो इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो तीन अट्ठे चौबीस बटे टी प्लस सोलह तिया अड़तालीस बटे सी और बराबर में एक, ये इक्वेशन होगी 2, ये इक्वेशन क्या होगी, 2 होगी। अब ये एक ही तो यात्रा थी, तो इन दोनों इक्वेशन को आप बराबर रख दो क्योंकि अनुपात पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, अनुपात पूछ रहा है, इसलिए दोनों इक्वेशन को आप बराबर रख दो। तो 15 बटे टी प्लस साठ बटे, अब बराबर क्यों रख रहे हैं पता है तुम्हें, यहां भी बराबर में एक है और यहां भी बराबर में एक है, तो ये एक का मान है, हाँ, तो हमने एक की जगह ये रख दिया, वो एक है ना, यहां भी एक है तो एक का मान ये है, तो हमने वहां रख दिया उसकी जगह, तो इस तरह कर सकते हैं। ठीक है, तो बराबर में क्या हो जाएगा, चौबीस बटे टी प्लस अड़तालीस बटे सी। हाँ, अब आप क्या करेंगे, <clears throat> इधर का एलसीएम लेंगे टी सी, इधर का एलसीएम क्या आ जाएगा, तो टी से तो टी कैंसिल हो जाएगा, सी की मल्टीप्लाई कर देंगे तो पंद्रह सी, इधर सी से सी कैंसिल हो जाएगा तो टी की तो साठ टी बराबर, इधर भी हम एलसीएम लेंगे तो टी सी हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो टी से टी तो इधर हो जाएगा चौबीस सी, इधर सी से सी तो अड़तालीस टी, ठीक है। ये इस तरह कैंसिल कर सकते हैं। अब भैया सी सी एक तरफ कर लो, टी टी एक तरफ कर लो, तो इधर उसे रखेंगे जिसमें अनुपात का नाम पहले बूझ रहा है लेने के लिए। तो पहले ट्रेन को बुलाओ अनुपात में या कार को, तो इधर टी रखो आप, इधर क्या रखो आप, तो ये साठ टी इधर है, ये अड़तालीस टी प्लस के इधर आके माइनस हो जाएंगे, तो साठ में से अड़तालीस हटा दो तो बारह टी बराबर में ये चौबीस टी है और ये माइनस के हो जाएंगे उधर जाके, कितना बचेगा, नौ सी बच गया। अब कैंसिल कर दो, तीन से ये चार बार और तीन से ये तीन। अब अनुपात लगा दो तो आपको पता ही है जब दो संख्या बराबर में होती है तो कैसे लगाते हैं, बाद वाला पहले और पहले वाला बाद में। तो भैया इस तरह होगा ये क्वेश्चन आपका, ठीक है। आगे बात समझ, चलिएगा इससे आगे आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर साठ पे। एक ट्रक एक मिनट में 550 मीटर की दूरी तय करता है, तो एक मिनट में चली गई दूरी को चाल कहते हैं भैया, एक सेकंड में चली गई दूरी को भी चाल कहते हैं और एक घंटे में चली गई दूरी को भी हम चाल ही बोलेंगे। जबकि बस तीन बटे चार घंटे में तैंतीस किलोमीटर की दूरी तय करती है, तो उनकी गति का अनुपात पूछ रहा है। भैया एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी, जब अनुपात निकालना हो तो यूनिट एक सी होनी चाहिए। अब देखो दूसरी चीजें तो घंटे और किलोमीटर में है, बस तो है घंटे और किलोमीटर में, और जबकि ट्रक है मिनट और मीटर में, मिनट और, तो आप एक काम करो उसे रहने दो ऐसे ही, इसे ही चेंज कर लो। तो एक मिनट में कितने घंटे होंगे, एक बटे साठ, एक बटे, तो दोनों की पहले चाल निकाल लेते हैं, दोनों की क्या निकाल लेते हैं पहले चाल निकाल लेते हैं। अरे दिख जाएगा भाई, दोनों की चाल निकाल लेते हैं तो ट्रक की चाल कैसे निकलेगी, एक मिनट में 550 मीटर जाते, एक मिनट का मतलब है एक बटे साठ घंटे में वो कितनी जा रही है भैया, 550 मीटर के भी किलोमीटर बना लो, क्योंकि अब हमारी ये चाल किलोमीटर घंटे में हो जाएगी, ठीक है। अब बस यहां से एक की यूनिट निकालनी है हमें, जीरो से तो ये जीरो, पांच से ये ग्यारह बार और पांच से ये बीस बार, और बीस ही कम बीस और बीस तिया, और इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो एक घंटा बराबर जो आ गया तैंतीस किलोमीटर आ गया, और एक घंटे में चली गई दूरी को चाल ही कहते हैं। तो ये हमने ट्रक की चाल निकाल ली, ठीक है। इससे आगे क्या है, इससे आगे है जबकि बस तीन बटे चार घंटे में, बस जो है तीन बटे चार घंटे में कितनी दूरी तय कर रही है, तैंतीस किलोमीटर की कर रही है। तो भैया हमें क्या करना है, एक घंटे की दूरी निकाल लो, वही चाल हो जाएगी, ठीक है। तो भैया तीन ही कम और ये ग्यारह हो गया, तो एक घंटा बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह चौक, तो ये भैया आ गई आपकी बस की चाल, ये बस की चाल है और ये ट्रक की चाल है, इनका ही अनुपात उसने पूछा था। हाँ अंदर रखिए लोकर में।
अब लगा दो भैया बस, ट्रेन है या ट्रक है भैया? तो तैंतीस अनुपात चवालीस, तैंतीस अनुपात ग्यारह तिया और ग्यारह चौक है अनु ऑप्शन, हाँ तीन अनुपात चार। कोई दिक्कत तो मेरे हिसाब से ना होनी चाहिए इस क्वेश्चन में, क्या दिक्कत, ठीक है। ये मतलब ऐसा क्वेश्चन है कॉमन से, मतलब जिसको नॉलेज होगी वो कर लेगा, और है भी कुछ नहीं यार, है भी सब कुछ। सीधी सीधी चालों में अनुपात पूछ रहा भैया, चाल निकालो अनुपात में लगा दो, बस इतना ध्यान रखना जब अनुपात में लगाते तो यूनिट एक सी होनी चाहिए। अब जरूरी नहीं था कि इसकी चेंज करनी थी, आप उसको चेंज कर लेते, ठीक है। चलिएगा नोट करो जल्दी से, सिक्सटी वन पे आ जाएंगे, हो जाए। <coughs> चलो बता देता हूँ। सिक्सटी वन है, ए और बी की गति का अनुपात दिया है, ए और बी की गति का अनुपात, गति बोले तो चाल, कितना है? तीन अनुपात पांच, तीन अनुपात। यदि ए एक निश्चित दूरी तय करने में बी से 24 मिनट अधिक लेता है, math में कम या अधिक का मतलब क्या होता है, तो उसने दोनों के समय का अंतर दे दिया है आपको, तो आप भी दोनों का समय निकाल लो। तो भैया ये तो चाल का अनुपात है, अगर इसको उल्टा करते हैं तो समय का अनुपात मिल जाता है, अगर चाल के अनुपात को उल्टा कर दें तो समय का अनुपात मिल जाता, तो पांच अनुपात तीन। अब उसने अंतर दिया तो आप भी अंतर कर दो दो का, उसने कितने मिनट का दिया? चौबीस मिनट का। हाँ तो भैया बराबर रखने के बाद पूरे math में कहीं भी अगर बराबर रखते हैं तो एक ही निकालते हैं, और एक कैसे निकालते हैं, जो इधर उससे डिवाइड करते हैं तो दो ही कम दो और दो दूनी चार, तो ये बारह मिनट आ गया। कितने मिनट आ गया है? अब एक निकालने के बाद जो वो आपसे पूछे तो बी उसी दूरी को कितने समय में तय करेगा, मतलब तो बी का समय कितना, तीन, ये रहा ना, तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, बारह तिया, तो छत्तीस मिनट आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। हालांकि देखो यहाँ ऑप्शन में मिनट वगैरह नहीं दे रखी है, अगर दे रखी हो तो थोड़ा सा सतर्क रहना, हो सकता है उसने पहले ऑप्शन में छत्तीस सेकंड लिख रखा हो और तुमने क्वेश्चन भी कर लिया, जब भी गलत टिक कर लो, तो सतर्क रहना बहुत ज्यादा, ठीक है। बासठ, दो हवाई जहाजों की गति का अनुपात है पहला, भैया ये इसके ही जैसा है, बस इसकी कैलकुलेशन आसान है और इसकी थोड़ी सी कठिन है, आप लोग करना। तीन घंटे में, अच्छा उनकी गतियों का अनुपात दिया, पहला हवाई जहाज तीन घंटों में एक हज़ार पचास किलोमीटर की दूरी तय करता है, हाँ तो दूसरे हवाई जहाज की गति क्या है? तो भैया ये गति तो दे दी उसने आपको पहले की, मतलब समय और दूरी दे दिया तो गति दे दी। देखो सिक्सटी टू, दो हवाई जहाज है एरोप्लेन, ए वन अनुपात ए टू, और क्या दिया है इसने आपको, इनकी गतियों का अनुपात दिया है सात और पंद्रह, ठीक है, ये इनकी चाल का अनुपात है। तो भैया पहले हवाई जहाज की चाल आप भी निकाल लो, क्योंकि पहले हवाई जहाज का समय और दूरी दिए, जब समय और दूरी देते हैं तो चाल ही बची, तो चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। तो पहले की चाल यहाँ कितनी है, और किताब वाले ने हमें डायरेक्टली तो नहीं दी चाल, पर हम निकाल तो सकते हैं। चाल बराबर होता है दूरी बटे, अब दूरी किलोमीटर में है तो समय घंटे में होना चाहिए, ये आपको चेक करना पड़ेगा जो कि है, ठीक है। अब भैया पहले तो आप इसे तीन से ही कर लें, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, अब सात से कर दें, सात ही कम सात और सात पंजे। अब एक निकालने के बाद तुमसे वो दूसरे की शायद चाल ही बूझ रहा है, तो भैया पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दो, पंद्रह कम पंद्रह और पंद्रह पंजे, तो सात सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटे वाला आंसर होगा, तो जो कि फोर्थ है, है ना। मीटर सेकंड तो नहीं बूझ रहा भैया, क्योंकि एक भी ऑप्शन नहीं है पहली बात तो, है ना। चले अगर होगा तो कर देंगे, पांच बटे अट्ठारह से क्या कर लेंगे, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे। चले तिरसठ को आप कर लेना। अब चौंसठ पे आ जाए भैया, ये क्वेश्चन जो है बड़ा परेशान करता पेपर में, और छोटा सा क्वेश्चन है, अगर मेरे हिसाब से करोगे आप तो छोटा सा ही बन जाएगा। चौंसठ, चौंसठ में क्या है, एक साइकिल चालक ने एक निश्चित गति से एक निश्चित दूरी तय करी। हाँ, तो एक तो साइकिल चालक है, यदि एक जोगर, एक तो साइकिल चालक है और एक जोगर है, हाँ ये लीजिए, उसकी आधी दूरी उससे दुगने समय में तय करता है, आधी दूरी जो है दुगने समय में तय करता है। भैया दूरी का रिलेशन क्या है समझना, वरना तो ये होता ही ना पेपर में, बस उल्टा आंसर आवे जो दूसरा ऑप्शन मैच कर जा फिर इसका। हाँ परीक्षा में आने वाला क्वेश्चन है, और इसका पता चौंसठ है भैया, ये चौंसठ। यदि एक जोगर उसकी आधी दूरी, किसकी आधी, साइकिल वाले की, तो साइकिल वाले की आप दो मान लो तो ये एक हो जाएगा। भैया इसको दो क्यों माना मैंने, क्योंकि हमें पता आधा करना है, और अगर हम इसे एक मानते तो एक का आधा करेंगे तो एक बटे दो में फिर दिक्कत होगी, क्वेश्चन तो हो जाएगा पर दिक्कत तो होगी ना, इसलिए पहले से ही हमने इसको दो मान लिया, पहले से ही इसको हमने क्या मान लिया, तो ये हो गया। तो भैया दूरी का तो हो गया क्लियर। उसने समय में भी कुछ कहा है, समय में क्या कहा दोबारा से पढ़ो क्वेश्चन को। एक जोगर उसकी आधी दूरी दुगने समय में तय करता है। भैया समय में क्या कहा है उसने कि इसको दुगना समय लगता है, सपोज करो इसको एक समय लगता है तो इसको कितना समय लगेगा, जो ये चीज तुमने बना ली फिर आराम से कर लोगे आप। अब तुम्हारे पास दोनों की तो दूरी है और दोनों का समय है, तो है क्या नहीं, चाल नहीं है। अब देखते हैं क्या कह रहा है ये आगे। आगे इसने ये कहा है तो उस जोगर और साइकिल चालक की गतियों का अनुपात, तो चाल का अनुपात पूछ रहा है, चाल का क्या पूछ रहा है, बोलो चाल बराबर क्या होता है, तो ये रही इसकी दूरी और ये रहा इसका समय, साइकिल वाले का। हाँ तो दूरी बटे समय अनुपात। अब जोकर की चाल पे आ जाओ, चाल बराबर होता दूरी बटे समय, बोलो कोई दिक्कत। अब एलसीएम तो दो ही आ जाएगा और दो आएगा इस तरह से, तो भैया इससे इसको डिवाइड करते हैं फिर यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, तो एक से दो को डिवाइड करेंगे दो ही तो आ जाएगा। अब दो की आप इसमें मल्टीप्लाई कर दे तो दो दूनी अब दो से आप दो को डिवाइड करें तो एक आएगा, और एक की हम मल्टीप्लाई करें तो एक, और अनुपात में बटा छोड़ देते हैं तो चार अनुपात एक। तो इसका आंसर बिल्कुल ये सटीक है, भी एक दो क्वेश्चन और मिल जाएगा, सबका यही आता है ऐसे वालों का कि उससे दुगनी दूरी आधे समय में, आधी दूरी दुगने समय में, चार अनुपात एक ही आता है, पर करना आ जाए तो उससे बेहतर कुछ नहीं है। हाँ वैसे भी हो जाएगा भैया, पर ये तो मैंने तुम्हें बिल्कुल बेस से ही बता दिया है, जड़ बिल्कुल इसकी सीधी सीधी। पहले हमने दूरी निकाल ली दोनों की, फिर समय और फिर चाल तो हम निकाल ही सकते हैं, तो फिर कोई दिक्कत ना बची इसमें। हाँ हम्म ठीक है, नहीं यहाँ तो उल्टा करने पे खैर आ जाएगा भैया समय। ना ना एक बात बताते, देखो आपको गलती कर जाऊंगा आप कभी भी। आप एक बात बताओ, जैसे मैं कह रहा हूँ ए और बी है, समझना ध्यान से, ए और बी कुल दस पॉइंट math के, अगर वो तुम पे नॉलेज में है ना, दस नहीं तो पंद्रह होंगे, और कुछ नया नहीं है, बस गुणा भाग है और सब। जैसे चाल है किसी की, इसकी चाल है एक और दो के अनुपात में, हम कहते हैं कि समय जो है उल्टा होता है, तो तुम्हें यह भी पता होना चाहिए क्यों होता है उल्टा। जिसकी चाल कम होगी वो दूरी ज्यादा तय करेगा या कम? चाल पर हम तो समय की बात कर रहे हैं, जिसकी चाल कम होगी वो समय ज्यादा ना लेगा। भाई तुम दो घर से चले कोचिंग के लिए, एक तेज तेज चल रहा है, एक धीरे धीरे आ रहा है झूलता हुआ, हाँ हाँ, तो तुम पांच मिनट में आ जाओगे तो क्या वो भी पांच में आएगा? तुमसे ज्यादा समय में आएगा। तो उसकी चाल कम है इसलिए समय ज्यादा लगता है, तो चाल कम कहे तो समय ज्यादा, और कम और ज्यादा आपस में उल्टे नहीं होते, तो इसलिए ही तो होता है ये कि चाल और समय एक दूसरे का अपोजिट होते हैं, वरना ये किसी math का रूल ना है ये, ना ऊपर से किसी ने भविष्यवाणी करी कि आप जो है चाल को और समय को उल्टा मान रहे हैं, तो कॉमन बात है, जब आप समय कम चाल कम होगी तुम्हारी, समय तो ज्यादा लगना ही लगना है, तो इसलिए होता है उल्टा। इसलिए क्या होता है, उल्टा होता है। अब बात साथ के साथ करते हैं दूरी की। देखो अगर आपकी चाल कम है तो आप ज्यादा दूरी तय करोगे, कम दूरी तय करोगे, तो चाल कम तो दूरी भी कम। यहां ऐसा थोड़ी आ रहा कि चाल कम दूरी ज्यादा, तो इसलिए चाल और दूरी ना होते उल्टे। समय चाल ज्यादा है तो दूरी भी ज्यादा तय करोगे। देखो दोनों चीज ज्यादा ही आ रही है ना, तो भैया चाल और दूरी में तो अपोजिट का नहीं होता। ऐसे यहाँ समय पे आ जाओ, अगर समय कम लोगे तो दूरी भी कम लोगे, और समय ज्यादा लोगे तो दूरी भी ज्यादा। एक तो चल रहा है एक घंटे और एक चल रहा है डेढ़ घंटे, क्या बराबर दूरी तय करेंगे? वो कम ज्यादा ही करेंगे। तो भैया दूरी का तो इनके उसमें ही होता है, जो चाल का है वही दूरी का होगा, जो समय का वही होगा, बस इनका होता है आपस में, है ना। तो यहां से अगर हम देखते ना, जैसे ये यहाँ दूरी और समय है, तो यहाँ उल्टा नहीं हो सकता भैया, समझे? चले पैंसठ पे आ जाओ। कुछ दूरी किसी विशिष्ट गति से तय की गई, यदि इससे आधी दूरी दुगने समय में तय की जाए तो दोनों गतियों का अनुपात। अब बताओ इसे कैसे करोगे क्वेश्चन को, इसका आंसर निकाल के दो जल्दी से। सिक्सटी फाइव का आंसर करें सभी बच्चे।
सिक्सटी फाइव का पैंसठ। चीजों को रटो मत बिल्कुल भी, समझने की कोशिश करो। हिंदी में पढ़ा रहा हूं, हिंदी तुम समझ सकते हो, तो दिक्कत कहीं भी होनी नहीं चाहिए। वो कह रहा किसी दूरी की विशिष्ट गति, कुछ दूरी किसी विशिष्ट गति से तय की गई दूरी जो है, यदि इससे आधी दूरी दुगने समय में तय की जाती, तो भैया पहले तो दूरी की बात है, ए और बी मान लेते हैं। कौन कौन मान लेते हैं? ए और बी। इसने कहा है इससे आधी दूरी, कहने का मतलब इनकी दूरियों में जो है दुगने और आधे का रिलेशन है, तो दूरियों में तो ये हो जाएगा, कह रहा उससे दुगनी दूरी है ना, तो दो अनुपात एक हो गया। आधी दूरी दुगने समय में तय की जाती, तो समय दुगना है, समय क्या है? दुगना है। देखो ये दूरी का रिलेशन हो गया, तो ये जो है इससे आधी दूरी इससे दुगने समय में तय कर रहा, ये इससे आधी दूरी ये इससे दुगने समय में तय कर रहा। अब उसकी जगह तुम एक दो से कर लो या तीन छह से, कितने से कर लो, हो जाएगा आपका। तो चाल में बूझ रहा है, तो चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय। तो इसकी दूरी ये रहा और इसका समय ये रहा, दो बटे एक अनुपात इसकी दूरी ये रही, इसका समय ये रहा, एक बटे दो। अब अनुपात एलसीएम लोगे तो दो दूनी और अनुपात एक और एलसीएम छोड़ देते हैं, तो दोनों सेम है, बस लैंग्वेज थोड़ी सी अलग थी, ठीक है। तो ये परीक्षा में आ जाता है क्वेश्चन, ठीक। इससे आगे ये बस वाला जो है, एक बस एक घंटे में तीस मिनट, एक घंटे तीस मिनट में साठ किलोमीटर की दूरी तय करती है, जबकि उसी दूरी को एक कार द्वारा पैंतालीस मिनट में तय किया जाता है। तो कार की चाल और बस की चाल क्या है? तो भैया दोनों की चाल निकाल दो बस और अनुपात में रख दो। हाँ अभी तो सिखाया था मैंने एक क्वेश्चन बस और ट्रक वाला आपको, सिक्सटी सिक्स। ये आने वाले क्वेश्चन है क्योंकि छोटे छोटे से क्वेश्चन आते हैं परीक्षाओं में जिनमें थोड़ा सा कुछ लॉजिक होता है। एक बस एक घंटे तीस मिनट में, भैया एक घंटे तीस मिनट को आप क्या ये लिख सकते हो, ये डेढ़ घंटा। तो डेढ़ घंटे में कितनी दूरी तय कर रही है? हमें पता है वो इनकी चालों का अनुपात गुजरा, तो इनकी चाल निकालो। तो एक घंटे में चली गई दूरी को चाल ही कहते हैं, तो यहां से एक निकाल दो आप, तो एक बराबर क्या हो जाएगा, ये बटे में आ जाएगा साठ बटे एक दशमलव पांच, पॉइंट हटाओ एक जीरो पर। अब जैसे ये हटाया मैंने, ये चीज बेसिक है, ये आपको आनी चाहिए। नीचे जितने स्थानों पे पॉइंट होता है ऊपर आप उतनी जीरो बढ़ा दो। ये अब ये बात आपको जैसे आज बता दी तो भैया आपको याद रहनी चाहिए। अब ये तो पंद्रह से आप कर लो इसे, पंद्रह चौका, तो भैया पहले वाले की चाल तो आ गई चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटे में है ये। हाँ उससे आगे क्या है फिर, उसी दूरी को कार द्वारा पैंतालीस मिनट में तय करना है। तो पैंतालीस मिनट में वही दूरी है साठ ही, पर भैया हमने तो इधर घंटे में करा था अभी, तो घंटे में करेंगे। तो पैंतालीस बटे साठ घंटे में साठ किलोमीटर की दूरी तय करनी है, तो चाल निकालनी है तो एक घंटे की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो भैया पंद्रह तिया और पंद्रह चौका और तीन से ये, और बस इसकी इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा इसकी चाल आ गई, ठीक है। तो एक अनुपात दो हो जाएगा, एक अनुपात दो हो जाएगा। अब नाम देख लो पहले किसका रहेगा, कभी कभी कर देता है, कर रखा है इसने गड़बड़, कार की चाल का बस की चाल से, तो ये है कार की चाल और ये है बस की चाल, और अगर हम चालीस और अस्सी रख देंगे तो एक दो आएगा, जबकि आंसर आना दो एक, जिसका नाम पहले लेता बूझने में उसको पहले रखते हैं, तो ये कार को पहले कह रहा है, अस्सी अनुपात चालीस। कभी मेहनत करके भी क्वेश्चन गलत हो कर लो, ठीक है, फिर उस क्वेश्चन का बहुत दुख होता है। छियासठ से आगे आ जाओ, सड़सठ। भैया यहां से भी एक क्वेश्चन आने का चांस होता है, ये जो सड़सठवें क्वेश्चन है, है सब आसान। जो इसका कठिन टॉपिक था वो दूसरे दिन की क्लास में निकल चुका, जो दूसरे दिन क्लास पढ़ाई थी ना उसमें निकल चुका है वो तो, और वहां से भी शायद एक क्वेश्चन का चांस है। अब हर टॉपिक से एक क्वेश्चन आ सकता है यहां से, ठीक। देखो सड़सठ, यदि अनुज चार किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलता है तो वो अपने विद्यालय छह मिनट देरी से पहुंचता है। अगर चार से जाता है तो छह मिनट देरी से पहुंचता है। यदि वह पांच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है तो छह मिनट पहले पहुंच जाता है। याद करो पहले दिन ही कॉन्सेप्ट बताया था, क्या कॉन्सेप्ट बताया था बोलो
जितने का जो प्लस का माइनस कर दो, माइनस कर दो।
भैया? ये बताया था अगर चालों के लिए दूरी बराबर हो तो वो क्वेश्चन चालों का एलसीएम लेके होता, चाहे कैसा भी क्वेश्चन हो। तो भैया आपके घर से कोचिंग आज भी उतनी दूर है और कल भी उतनी दूर रहेगी। हाँ तो भैया आज तो तुम आए चार की चाल से और कल आए पांच की चाल से, तो दूरी तो वही है दोनों दिन, तो दोनों चालों के लिए दूरी बराबर है या नहीं? अब ये बात तुम्हें याद रखनी पड़ेगी कि अगर चालों के लिए दूरी बराबर होती है, चाहे वो कैसा भी क्वेश्चन है, चालों का एलसीएम लेके होता है बस। और दूरी पूछ रहा हो, क्या पूछ रहा हो? दूरी पूछ रहा हो, तो इनका एलसीएम ले लो आप बीस, और जो हम एलसीएम लेंगे उसको दूरी मानेंगे, उसको क्या मानेंगे भैया? ये आपकी चाल है, ये आपकी दूरी है, तो है कौन नहीं, तो समय निकलेगा यहाँ अपने आप, और कुछ नहीं निकाल सकते। तो समय बराबर होता दूरी बटे चाल, तो बीस बटे चार का मतलब पांच। अब ये यहां से भी समय निकालो तो चार। अब भैया ये दूरी किलो चाल जो है किलोमीटर प्रति घंटे में थी, किसमें थी? तो ये समय आ गया घंटे में, समय किसमें आ गया? घंटे में आ चुका। अब देखो उसने आपको कुल समय दे रखा क्या कि पूरी यात्रा में इतना समय लगा? नहीं दे रखा ना। पहले दिन क्या हुआ था? पहले दिन जब वो चार की चाल से गया था छह मिनट, और दूसरे दिन क्या हुआ था? छह मिनट। तो भैया उसने आपको ये बताओ, ये जो है अंतर है, ये क्या है? छह मिनट देरी से और छह मिनट जल्दी से, और अंतर है ये समय का। क्या है ये समय का? अब एक जगह प्लस और एक जगह अगर माइनस हो और अंतर निकालना हो तो जोड़ते हैं, क्या करते हैं? तो समय में अंतर है बारह मिनट का, और हमारे हिसाब से समय में अंतर है एक घंटे का। कितने घंटे का? और इसके हिसाब से है बारह मिनट का। हमें अब घंटे बनाने पड़ेंगे क्योंकि हमारा समय घंटों में है। कैसे है हमारा समय घंटों में? क्योंकि हमारी चाल किलोमीटर प्रति घंटों में है, इसलिए अब समय और दूरी यहां समय घंटे में और दूरी किलोमीटर में आएगी, ठीक है। अब उसने समय दे रखा मिनट में, उसने समय किसमें दे रखा है? तो हमें भी इसका क्या बनाना पड़ेगा? अब घंटे बनाने पड़ेंगे। भैया ये चीज सीखने की होती है, ठीक है, कि भाई कब कैसे मिनट बनाना, कब घंटे बनाने हैं, तो थोड़ी सी नॉर्मली सी बातें, इनमें कुछ भी नहीं होता है। तो बारह कम बारह और बारह पंजे, तो एक बराबर एक बटे पांच आ गया। एक बराबर कितना आ गया? एक बटे पांच। अब वो तुमसे क्या पूछ रहा है? दूरी। तो दूरी कितनी मानी थी? तो दोनों तरफ बीस से मल्टीप्लाई कर दो बस, तो बीस ही कम, और इधर भी जब तुम एक बटे पांच में बीस से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? क्या है ऑप्शन? तो इस तरह से होने, ये सिंपल सा क्वेश्चन होता है, नोट करो।
72, यदि कोई गाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चले तो वह अपने गंतव्य स्थान पर 11 मिनट देर से पहुंचती है, और यदि वह 50 की चाल से चले तो 5 मिनट देर से पहुंचती है। तो भैया दोनों चालों के लिए दूरी तो वही है, तो भैया ये कैसे होगा? चालों का एलसीएम लेके, पहली चाल 40 और दूसरी चाल 50, एलसीएम कितना हो जाएगा? 200। अरे कितना हो जाएगा एलसीएम? 40 का और 50 का एलसीएम 200। 0 से 0 और 4 पंजे, 0 से 0 और 5 चौक 20। तो ये समय घंटों में है। अब देखो पहले केस में तो वो 11 मिनट देर से पहुंचा, 11 मिनट, और दूसरी चाल से वो केवल 5 मिनट देर से पहुंचा। कितने मिनट देर से पहुंचा? तो ये समय में यहां से अंतर लेना होता भैया, तो समय में अंतर कितने का हो जाएगा? 6 का। अब दोनों जगह माइनस है तो इसलिए अब तो घटाएंगे, तो समय में अंतर 6 मिनट का है, और हमारे हिसाब से समय में अंतर है 1 घंटे का, क्योंकि ये हमारा समय घंटों में है, क्योंकि हमारी चाल किलोमीटर प्रति घंटे में थी, ठीक है। तो 6 मिनट के घंटे बनाने पड़ेंगे आपको। तो एक बराबर एक बटे दस, एक बराबर एक बटे, इस बार वो दूरी ना बूझ रहा तुमसे, इसलिए करा रहा हूं मैं, पढ़ो क्वेश्चन को। यात्रा पूरी करने के लिए गाड़ी का सही समय क्या होगा? हाँ मिनट में ही पूछ रहा है, किसमें पूछ रहा है? तो एक बटे एक बराबर कितना हो जाएगा? ये इसके मिनट बनाने हो तो 60 से गुणा कर दो, हाँ तो ये 6 मिनट हो जाएगा। पर हम निकालेंगे अभी सही समय पूछ रहा आपसे, सही समय। हाँ देखो पहली वाली चाल से तुम्हें कितना समय लगा था? 5, दूसरी से कितना लगा था? 4। आपका माने कहीं से भी कर लो, ठीक है। अगर पहले वाले समय से आप करते हो तो 5 से मल्टीप्लाई करो, तो एक बटे दस गुणा पांच, तो ये कितने घंटे आ गए? एक बटे दो घंटे, एक बटे, अब एक बटे दो घंटे में होते 30 मिनट। अगर तुम पहली चाल से चलोगे तो तुम्हें वहां पहुंचने में 30 मिनट लगेंगे, और तुम आए यहाँ 30 मिनट में आ गए हमारे यहाँ। हमने कहा तुम 11 मिनट लेट आए हो, भी समय पे क्यों नहीं आते? तो कल को तुम 30 मिनट से 11 मिनट पहले आओगे, तो इसलिए इसमें से 11 घटा दो, 19 मिनट सही होगा। दोबारा से सुन लो क्वेश्चन को, बच्चे जोड़ देते हैं 11 मिनट, क्योंकि पहली चाल से जब तुम आए थे तो तुम 11 मिनट लेट आए थे, और पहली चाल से तुम्हें 30 मिनट लगते हैं घर से कोचिंग तक, और हमने कहा भाई तुम तो 11 मिनट लेट हो। हाँ तो बच्चे क्या करते हैं और 11 मिनट जोड़ देते हैं। जब तुम लेट हो तो अब तुम्हें और जल्दी आना पड़ेगा, जितनी मिनट लेट आए हो, कितने मिनट लेट आए हो, तो 11 मिनट और जल्दी आना पड़ेगा पहले, और पहले के लिए घटाएंगे, बाद के लिए जोड़ते हैं, तो इसलिए आपको घटाना पड़ेगा, तो 19 मिनट। और अगर तुम कहते हो हम तो यहां से करते, तो यहां से करते तो भैया 4 की वैल्यू निकालते, 4 ही कम और एक बटे दस गुणा चार, ठीक है। अब ये घंटे हैं, घंटे के मिनट बना लो 60, तो इससे यही रहा, तो छह चौक, तो तुम 24 मिनट में आए यहाँ, और हमने कहा भैया तुम 5 मिनट लेट आए हो, तो 24 में से 5 घटा दो, 19 आ जाएगा। तो जहां से आप करना चाहो वहां से हो सकता है, बस थोड़ा सा ही अलग था अभी तक। ऐसे क्वेश्चनों में दूरी निकालना तो सीख लिया तुमने, ऐसे ये सही समय ऐसे निकल सकता है, ठीक है। तो ये भी बढ़िया क्वेश्चन है।
और सब ये एक से ही है 77 तक, ठीक। 78 पे आ जाएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर 78, 78 में क्या है, ए और बी एक ही समय और एक ही बिंदु से वृत्त के चारों ओर दौड़ना शुरू करते हैं। भैया वृत्त तो तुमने देखा ही होगा, ऐसे होता है वृत्त, हाँ। और ए और बी यहां से दोनों, हाँ, एक साथ इन्होंने दौड़ना शुरू कर दिया ऐसे, हाँ। तो जब हम तुम्हें ऐसे में ऐसे पढ़ाएंगे तो कुछ पॉइंट लिखवाएंगे। जब ऐसे वृत्त में दौड़ वाला क्वेश्चन होता है तो वहां समय का एलसीएम लिया जाता है। क्या लिया जाता है? समय का। तो ये यहाँ का है नहीं क्वेश्चन, पर इसने लगा रखा, कोई बात नहीं। तो इसने कहा है यदि ए एक चक्कर 40 सेकंड में पूरा लगाता है और बी 50 सेकंड में, तो उन्हें प्रारंभिक बिंदु पर एक साथ पहुंचने में कितना समय लगेगा। बस 40 का और 50 का एलसीएम ले लो। तो पहचान होती है इन क्वेश्चनों की, जब लेसे में ऐसे पढ़ाएंगे तो लिखवा देंगे आपको नोट करके। और या आप सुन लो आप भैया, ऐसे वृत्त वाले क्वेश्चन में, ये दौड़ वाले क्वेश्चनों में एलसीएम लिया जाता है समय का। हाँ, तो 40 का और 50 का एलसीएम ले लो, तो बस 200 आंसर, 200 क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। इससे आगे आ जाओ 79, एक पहिया एक चक्कर 1100 सेंटीमीटर की दूरी तय करता है एक चक्कर में, तो पहिए का अर्धव्यास क्या है? पहिए का, भैया पहिया भी वृत्त के आकार का होता है, पहिया भी क्या होता है? थोड़ा सा इसमें दो तीन बातें आपको बतानी पड़ेंगी। एक तो तुम्हें फॉर्मूला याद करना पड़ेगा ये चक्कर वाले क्वेश्चनों का। तो भैया चक्कर बराबर क्या होता है? चक्कर बराबर होता है दूरी बटे परिधि, दूरी बटे परिधि। या दूरी लिख दूं, दूरी बटे परिधि। अब दूरी को आप डी लिख सकते हो, और वृत्त की परिधि पहिया परिधि, वृत्त जो होता है, पहिया जो होता है वृत्त ही होता है, और वृत्त की परिधि होती है two pi R, two pi. ये अभी तुम्हें पढ़ाएंगे हम मेंसुरेशन जब बताएंगे इन चीजों को। तो परिधि होती है टू पाई आर, पाई का मान होता है बाईस बटे सात, और ये त्रिज्या होती है, ये क्या होती है, केंद्र से परिधि तक की दूरी को त्रिज्या कहते हैं। तो बताएंगे इनके बारे में, फिलहाल आप इतना ही समझ ले बस। तो भैया आपको अब इस फॉर्मूले में वैल्यू रखनी है, ठीक है। और तुमसे वो व्यास पूछ रहा, तो व्यास जो है ना इसका डबल होता है त्रिज्या का, मतलब आर निकाल के दो से मल्टीप्लाई कर दो तो व्यास आ जाए। अच्छा अर्धव्यास पूछ रहा है तो अर्धव्यास या त्रिज्या एक ही बात हो जाएगी, अर्धव्यास या त्रिज्या एक ही बात हो जाएगी। तो भैया इसमें अब आप वैल्यू रखो इस फॉर्मूले में, तो चक्कर दिए उसने कितने, क्या नहीं दिए, एक पहिया एक चक्कर में, हाँ दे रखा है, एक चक्कर है, कितने चक्कर हैं, एक चक्कर में कितनी दूरी तय करता, 1100 सेंटीमीटर। तो भैया दूरी बटे परिधि तो दो गुणा पाई का मान बाईस बटे सात गुणा आर, यही पूछ रहा तुमसे अर्धव्यास, बस कैलकुलेशन करनी है। अच्छा देखो भैया दूरी सेंटीमीटर में थी, अब आप अपने ऑप्शन देख लो कि सेंटीमीटर में है या किसी और में है। तो सेंटीमीटर में तो कुछ भी चेंज नहीं करना, बस कैलकुलेशन करनी है, और ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा इस क्वेश्चन के लिए।
ये चक्कर बराबर दूरी बटे और परिधि होती है टू पाई आर, ठीक है। अब करें भैया, बाईस से कितनी बार ये? पचास बार, दो से कितनी बार ये? पच्चीस बार, सात घूम के ऊपर पहुंच जाएगा और आर की इधर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो आर बराबर कितना हो जाएगा? एक सौ पिछहत्तर। तो एक सौ पिछहत्तर सेंटीमीटर फ्री के क्वेश्चन होते हैं, ये फॉर्मूले बेस होते हैं, इनमें कुछ ना करना होता, मान रख के कैलकुलेशन करनी होती है बस, ठीक है। पर उसके लिए फॉर्मूले याद होने चाहिए। हाँ, सेवेंटी नाइन हो गया। आगे आ जाएंगे भैया अस्सीवें क्वेश्चन पे। गाड़ी के ड्राइविंग पहिए का व्यास एक सौ चौवन सेंटीमीटर है, अगर व्यास का आधा कर दो तो त्रिज्या मिल जाती है। तो इसने व्यास दिया हमें तैंतीस किलोमीटर मी तैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति रखने के लिए एक पहिए की रेवोल्यूशन का मतलब यहाँ चक्कर से है, हाँ, एक पहिए के चक्कर प्रति मिनट गणना कीजिए। तो चक्कर बूझ रहा है एक मिनट में, किसमें बूझ रहा चक्कर? तो हमें तो भैया इसकी चाल जो है किलोमीटर में घंटे में पता है कि 33 किलोमीटर प्रति घंटे की गति। वैसे भैया 33 किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब क्या है? एक घंटे में वो 33 किलोमीटर जा रहा है। क्वेश्चन नंबर है आपका अस्सी। एक घंटे में वो कितना जा रहा है? 33 किलोमीटर जा रहा है, ठीक है। उससे आगे अब वो मिनटों में बूझ रहा, तो भैया इसको पहले आप मिनट में लेके आ जाओ। पहले किसमें लेके आ जाओ आप? तो एक मिनट, अब एक घंटे में कितनी मिनट होती है? साठ मिनट में वो कितना जाएगा? तैंतीस किलोमीटर, तैंतीस। अच्छा, अब दूरी के लिए तो कोई बाउंडेशन नहीं दिया उसने, तो भैया अगर हम मिनट बना रहे हैं तो इसे आप मीटर में ही लेके आ जाओ। अच्छा, मीटर में लेके आना इसलिए पड़ेगा, उधर सेंटीमीटर भी है व्यास, व्यास किसमें है? सेंटीमीटर में है, उसको बदल लेंगे, चलो मीटर में इसे भी बदल लो आप, बात करना भैया। तो इसके आप ना मीटर बना लो, इसके आप क्या बना लो? मीटर बना लो। इसके हमने क्या बना लिए? मीटर बना लिए, ठीक है। अब जीरो से जीरो, अब एक मिनट बराबर कितना आ जाएगा भैया? एक मिनट बराबर छह पंजे और छह पंजे तो पचपन, पांच सौ पचास मीटर आ गया। कितना आ गया? तो भैया चक्कर, चक्कर क्या होते हैं? चक्कर, चक्कर बराबर होता है दूरी बटे परिधि, दूरी बटे परिधि, ठीक है। अच्छा, चक्कर तो हमारे पास है नहीं, हमसे चक्कर ही तो पूछे, तो दूरी यही है पांच सौ पचास मीटर, पांच सौ बटे परिधि होते टू पाई are, और आर उसने हमको दिया है, कितना दिया है? एक सौ चौवन सेंटीमीटर, एक सौ चौवन सेंटीमीटर के बना लो मीटर, सेंटीमीटर के, तो दो और बटे में कर देंगे क्योंकि व्यास का आधा कर दो तो त्रिज्या आ जाती है। ये लीजिए, थोड़ी सी कैलकुलेशन ज्यादा होगी है। तो ये सेंटीमीटर के मीटर बनाने के लिए सौ से भाग करना पड़ा, और ये व्यास है इसका आधा करने के लिए दो से भाग करना पड़ा, तो अब ये त्रिज्या हो गया क्योंकि टू पाई are होता है। बस इसकी कैलकुलेशन करनी है आपको, इसकी क्या करनी है कैलकुलेशन। तो इस वाले दो से तो ये वाला दो कैंसिल हो जाएगा, और बाईस पंजे कितने बार जा रहा है, बाईस से ये पच्चीस बार कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। सात से ये होता ही है कैंसिल, सात दूनी चौदह और सात दूनी, अभी आप क्या कर सकते हैं, इसे जो है दो से जो है, नहीं ये तो ऊपर जाएगा, पच्चीस से नहीं होने का, ये दो से ये पचास और दो से ये ग्यारह, पचास को पहुंचा दो ऊपर, तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और जीरो और बटे में क्या बच गया, अब ग्यारह से डिवाइड कर लो, ग्यारह ही कम बचा एक, हो गए पंद्रह, ग्यारह ही कम बचे चार, हो गए चालीस, ग्यारह तिया तैंतीस, कितने बचे हो गए सत्तर, ग्यारह छिंग छियासठ, कितने बचे चार, हो गए चालीस, ग्यारह तिया। अब ऑप्शन देखो लगभग में आ जाएगा, लगभग एक सौ चौदह, लगभग एक सौ, तो ये थोड़ा सा कठिन था भैया क्वेश्चन आपका, एक बार और देख लेना इसको, ठीक है। इक्यासी, एक पहिए की त्रिज्या दी है, चक्करों की संख्या दी है, तो ये कह रहा पहिया कितनी दूरी तय करेगा। तो भैया बस चक्कर वाला फॉर्मूला लिखो आप, चक्कर बराबर क्या होता है, चक्कर बराबर होता है दूरी बटे परिधि, दूरी बटे, अब चक्कर दिए क्या उसने, एक पंद्रह चक्कर है, कितने चक्कर हैं पंद्रह, दूरी वो आपसे पूछना चाह रहा है, तो डी को आप ऐसी रहने देंगे, दो गुणा पाई का मान बाईस बटे सात, और इसका तीन दशमलव एक चार भी होता पाई का मान, क्योंकि बाईस को सात से भाग करोगे तो वही आएगा। अच्छा त्रिज्या कितनी दी है चौदह सेंटीमीटर, are की जगह त्रिज्या रख दी चौदह सेंटीमीटर, ठीक। बस अब कैलकुलेशन है, अब क्या है आपकी, तो दो से ये कितनी बार जाएगा सात बार, ठीक है। अब सात दूनी दो बार, ठीक। अब दो दूनी और बाईस चौका, तो पंद्रह गुणा अठासी, पंद्रह गुणा बराबर डी, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, बारह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस में बारह जोड़ दो, हाँ अरे कितना हुआ है दूरी। अब ये सारे ऐसे ही हैं भैया। 86 देखना जरा, 86, 86 एक बस के पहिए की त्रिज्या दे दिया उसने, और वह आधे मिनट का मतलब 30 सेकंड हो गया, 48 चक्कर पूरे कर लेता, तदनुसार बस की गति कितनी है। तो गति बोले तो चाल, चाल बराबर होता दूरी बटे समय, दूरी बटे, तो भैया पहले हमें ना दूरी निकालनी पड़ेगी, चाल हमारे पास क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। हम्म, समय भी है हमारे पास। पहले भैया दूरी निकालनी पड़ेगी। चक्कर दिए ना इसने, चक्कर कितने, चौरासी, तो चक्कर बराबर होता है दूरी बटे परिधि, तो टू पाई, पाई का मान रखो आर, त्रिज्या दिए क्या, हाँ जीरो दशमलव सात पांच मीटर दिए, जीरो दशमलव सात पांच मीटर दिए, ठीक है। आप क्या कर सकते हैं, सात से तो ये कैंसिल होगा नहीं, सबको इधर ही लेके आ जाओ, ये सात भी घूम के तो ऊपर पहुंच जाएगा, और यहाँ जब सात आएगा तो उससे इसे कैंसिल करेंगे, तो यहीं से ना कर दें, सात ही कम सात, सात दूनी चौदह, घूम के ऊपर पहुंचेगा तो यहाँ से करते हम, तो हमने यहीं से कर लिया। तो अब ये सब इधर गुणा में आ जाएंगे, बस ये दूरी बच जाएगी, बारह दूनी चौबीस गुणा बाईस गुणा जीरो दशमलव सात पाँच, ये दूरी आगे से ऐसी रहने दो तुम फिलहाल, ठीक। तो मीटर में है ये दूरी। अब तुमसे चाल पूछ रहा, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, तो ये दूरी चल रही है हमारी, ठीक है, जीरो दशमलव सात, और समय कितना, तीस सेकंड, क्योंकि मीटर के साथ सेकंड चलता है, मीटर के साथ क्या चलता है। तो भैया आप कर लें, अब इसे तीन से कर लें, या तो तीन से ये दस बार और तीन से ये आठ बार, इनकी सबकी गुणा करके एक स्थान पे पॉइंट और बढ़ जाएगा। आठ किस में करो, आठ पंजे चालीस की जीरो चार, आठ सत्ते छप्पन और चार साठ, अब दो स्थान पे तो छह बचा बस, और गुणा में बाईस बचा, बटे में दस बचा, ठीक है, बाईस, ठीक। अब बाईस छिक्का, अरे छह दूनी बारह को दो, छह दूनी बारह तेरह, तो ये हो जाएगा तेरह दशमलव दो, पर ये मीटर पर सेकंड में आई है, वो पूछ रहा किलोमीटर प्रति घंटे में, किलोमीटर प्रति, तो अट्ठारह बटे पांच, अट्ठारह बटे, अभी अट्ठारह से गुणा करो, अट्ठारह दूनी छत्तीस को छह तो हासिल तीन, अट्ठारह तिया चौवन और तीन सत्तावन को सात तो पांच, अट्ठारह और पांच कितने हो जाएंगे, एक स्थान पे पॉइंट लगेगा, बटे में अभी पांच भी है, पांच चौक बचे तीन हो गए, पांच सत्ते पैंतीस, बचे कितने चार, पांच निम और पांच दो ही बचे। देखो ऑप्शन देखो, हाँ अभी दो रह जाएगा वो लिख देना, ठीक है। तो भैया ये नवासी तक ही करने हमें क्वेश्चन, आगे ये विविध वाले फिलहाल यूपी पुलिस का बैच है तो बस यहीं तक करने हैं आपको। ये विविध वाले हैं दस बारह क्वेश्चन, इन्हें रोक दो आप फिलहाल, ठीक। तो ये चैप्टर हो गया आपका कंप्लीट।